नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। बहुत ही अहम विषय पर आज हम बात करने वाले हैं और वो विषय ये है कि आत्मा अपने माता और पिता को किस तरीके से चयन करती है। हमने बहुत सारे ढेरों सारे वीडियो में ये देखा है कि जब हम इस दुनिया में आते हैं तब हमारे माता पिता को, खासकर माता को आत्मा चुनती है। वो क्यों चुनती है और उसी को क्यों चुनती है और इसके पीछे आखिर क्या वजह होती है, इस वीडियो में हम इसकी बात करने वाले हैं। लेकिन कभी-कभी आत्मा बुरी माँ का भी चयन करती है, तो उसके भी पीछे क्या वजह होती है, इसको हम अगले एक भाग में देखेंगे दोस्तों। अगले किसी वीडियो में मैं आपको इसके बारे में जानकारी दूंगा। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं कि आत्मा माता पिता को किस तरीके से चुनती है। सबसे पहले ये देखना होगा कि आखिर जो आत्मा होती है उसकी माँ कौन होती है। मतलब पृथ्वी पर जो उसकी माँ होती है वो ज़्यादातर आत्मा जिस समुदाय में रहती है उसी समुदाय की एक आत्मा होती है। और समुदाय में जो भी, जैसे हमने पहले बात की थी कि एक समुदाय में समझो पंद्रह बीस आत्माएं हैं, तो वो पंद्रह बीस सारे लोग हमारे अब करीबी नहीं होंगे। जैसे हमारे क्लास में बहुत सारे समझो पचास बच्चे हैं, तो वो हमारे क्लासमेट है लेकिन वो हमारे सच्चे दोस्त नहीं हो सकते। उसमें को कुछ तीन चार हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त होंगे, बहुत ही करीबी दोस्त होंगे। वैसे ही आत्मा के साथ होता है। आत्मा जिस समुदाय में रहती है उस समुदाय में कुछ ऐसी उसकी एकदम करीबी आत्माएं होती है। ऐसा भी देखा गया है दोस्तों कि समझो एक समुदाय में पंद्रह आत्माएं हैं, तो उनमें से चार आत्माएं जो है वो एक दूसरे के, के बहुत करीब है। तो ये भी देखा गया है कि वो चारों जो आत्माएं होती है वो अलग अपना समुदाय बनकर अलग जगह पे रहती है, किसी एक घर में अलग जगह पे वो रहती है चारों आत्माएं। मतलब इनका संबंध बाद में उनके समुदाय के और किसी आत्मा के साथ ज़्यादा नहीं आता, बीच बीच में आता होगा। तो इस तरीके से जब आत्माएं पृथ्वी पर जन्म लेने की उनकी नौबत आती है, तब वो उसी में से समझो पांच आत्माएं हैं जो एक दूसरे के बहुत करीब है, तो ऐसी पांच आत्माओं में से कोई एक आत्मा होगी जो कहेगी कि तुम इस जीवन में मेरी माँ बनना और मैं तुम्हारा बेटा या फिर बेटी बनकर इस ज़िंदगी में आऊँगी पृथ्वी पर। इस तरीके से आत्माएं बहुत बार चयन करती है ज़िंदगी का। हम सब लोगों ने दोस्तों हमारी माँ का तो हंड्रेड परसेंट चयन किया ही होता है, ये हंड्रेड परसेंट होता है। लेकिन कुछ ऐसी भी आत्माएं होती है, विस्पिया रतु ने कही है, जिन्होंने पिताजी का भी कहीं ना कहीं चयन किया होता है। बहुत बार क्या होता है कि जैसे आत्मा का चयन यहाँ पर हुआ है अपनी माँ का, तो ऐसे वक्त में ऐसे वक्त में उस जिस आत्मा जो आत्मा उसकी माँ होगी उसने भी अपनी लाइफ के बारे में बहुत सारी चीज़ें चुनी होगी। जैसे उसने भी अपनी लाइफ में वो किसको माँ बनाएगी या फिर किसको अपना हम सफ़र बनाएगी। तो ऐसा उसने अगर अपने हम सफ़र बनाया है तो इस आत्मा को पता होगा कि उसका हम सफ़र कौन है, उसका पति कौन होगा, उसके साथ कौन ज़िंदगी भर उसका पति बनकर रहेगा। तो इनडायरेक्टली इसने अपने पिताजी को भी चुना है। तो इस तरीके से आत्माएं चुनती है। बहुत लोग यही कहेंगे कि हम अगर समुदाय में एक दूसरे के साथ बहुत ही लोग करीब होते हैं, फिर भी पृथ्वी पर बहुत बार माता या फिर पिता बुरे भी बन जाते हैं। या फिर बहुत बार देखा गया है कि माँ तो मतलब बच्चे को प्यार करती है, लेकिन बहुत बार पिता जो होते हैं वो कि कहीं ना कहीं बच्चे के मतलब दुख सुख को हम समझ नहीं पाते, बहुत बार माँ भी नहीं समझ पाते। ऐसे भी केसेस आपने देखे होंगे, आपने भी अपनी ज़िंदगी में ऐसे कुछ लोगों को देखा होगा जहाँ पर उस लड़के को उसकी माँ ही मतलब उस पर अत्याचार कर रही है, या फिर ये बहुत कम घटनाएँ घटती है जिसके बारे में हम मतलब बाद में हम जो बुरे इस तरीके से लोग जो व्यवहार करते हैं उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे कि आखिर उसके पीछे क्या वजह होती है। लेकिन यहाँ पे आपको मुझे ये समझाने की कोशिश कर, कर रहा हूँ मैं कि जो आत्माएँ होती है दोस्तों, वो इस तरीके से आत्मा का निर्माण करती है अपनी माँ का, किस तरीके से। तो वो ये देखेगी कि इस माँ के साथ अगर मैं रहूँगा तो ये मुझे किस तरीके से संभालेगी या फिर इससे मुझे क्या चीज़ें सीखनी होगी। और उसकी जो माँ की जो सोल है उसको भी पता होता है उस वक्त कि ये मेरी संतान बनकर आएगा। तो ये सारी चीज़ें बहुत बार देखी गई है। और इसमें सबसे ज़्यादा आत्मा के लिए हमने पहले भी बहुत बार बात की है कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यही होती है कि आत्मा का विकास, आध्यात्मिक विकास कितना आत्मा का होगा, ये उस आत्मा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और इस तरीके से ही वो आत्मा का चय-, जीवन का चयन करती है और माँ का भी चयन वो इसी तरीके से करती है। जैसे अगर वो माँ उसकी बनती है तो वो कितना आध्यात्मिक उसको विकास पर लेकर जाएगी, वो उसके अस-, अच्छे से संभालेगी ना। या फिर बहुत सारी आत्माएँ, आत्माओं को भी पता होता है कि इंसान के जो शुरुआती साल होते हैं, सो अगर हम 8-10 साल बोले तो इसमें उस आत्मा के हाथ में कुछ भी नहीं है, वो सब कुछ उसके माता-पिता के हाथ में है। मतलब कहीं ना कहीं हम अपनी ज़िंदगी किसी दूसरे के हाथ में दे रहे हैं, इस वजह से वो आत्माएँ भी बहुत ज़्यादा ची-, मतलब च-, सोच विचार करके ही अपनी माँ को, अपने पिता को चुनने की कोशिश करती है। ये एक भाग हुआ। बहुत बार, बहुत ज़्यादा बार ऐसे भी बहुत सारी घटनाएँ हुई है दोस्तों जहाँ पर आत्मा का जो मार्गदर्शक आत्मा होती है वो आत्मा की माँ बनकर आती है। ये इसलिए होता है बहुत बार, जैसे मैं एक आम इंसान हूँ, मैंने मेरे आत्मा के लिए बहुत ही ज़्यादा जो चीज़ें महत्वपूर्ण थी वो मेरी मार्गदर्शक ने मुझे कही। मैं यहाँ पर आया पृथ्वी पर। मैंने पहले भी आपसे कहा था कि प्लान करना और उस तरीके से चीज़ें होना, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। मैं यहाँ पर पृथ्वी पर आया, पृथ्वी पर मुझे पता चला कि मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा जो भी मैं सोच रहा, सोचा था। मैं छोटी-छोटी चीज़ों से डरने लगा, जिम्मेदारी भी मैं ठीक से नहीं लेने लगा। काम क्रोध लोभ तो है ही इंसान को गलत रास्ते पर लेकर जाने के लिए। तो ऐसे बार, ऐसे वक्त में क्या होता है बहुत बार दोस्तों कि इंसान भटक जाता है, वो पूरी तरीके से मतलब जो उसने सोचा था उससे कोसों दूर वो अपनी ज़िंदगी में नीचे निचले स्तर पर ही जाता है। तो इस वजह से बहुत बार ऐसे मतलब केसेस ज़्यादा हुए हैं दोस्तों। डॉक्टर माइकल न्यूटन जी ने कहे हैं कि बहुत बार क्या होता है कि उसकी जो खुद मार्गदर्शन आत्मा होती है उसको भी बहुत चिंता होती है, कहीं ना कहीं उसको जिम्मेदारी दी गई उस आत्मा की और वो आत्मा तो ठीक से नहीं कर रही कुछ भी काम। तो ऐसे वक्त में मार्गदर्शक आत्माएँ खुद उनका माँ बनने का तैयार कर त-, त-, सोचती है। ऐसे बहुत सारे केसेस हुए हैं। तो इसलिए वो आत्मा क्या कहती है मार्गदर्शक आत्माएँ कि अगले जन्म में तुम मेरे ही, अ, बच्चे बनकर इस दुनिया में आना, मैं तुम्हें अच्छे से संस्कार देने की कोशिश करूँगी। तो ऐसे वक्त में अगर मैं आपको सच कहता हूँ दोस्तों कि अगर किसी की ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियाँ आई है और उसके माता-पिता ने उसको बहुत संभाला है, कितना भी उसने अपने जीवन में वो असफल हुआ हो, लेकिन फिर भी उसके माता-पिता उसको सपोर्ट करते हैं, तो ऐसे वक्त में बहुत ज़्यादा चांसेस है कि हमारी मार्गदर्शक आत्मा कहीं ना कहीं हमारे साथ है। क्यों? क्योंकि उसको हमारे बारे में सब कुछ पता होता है, उसको सारी चीज़ें पता होती है कि ये कहाँ पर कम पड़ रहा है, तो ऐसे वक्त में वो उसको संभाल कर लेंगे, जितना हो सके अपना हंड्रेड नहीं दो सौ परसेंट देने की कोशिश करेंगे, अपना सब कुछ अपने बेटे के लिए लुटा देंगे। तो ऐसे वक्त में हम एक अच्छा इंसान बने या फिर जो भी परिस्थिति हमारे सामने है उसका हम कितने अच्छे तरीके से सामना कर सके, इसको हमें देखना होगा। और इस वजह से उस जन्म को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है वो उस जन्म उस आत्मा के लिए। तो बहुत बार ऐसा भी देखा गया, लेकिन कुछ केसेस में ऐसा भी देखा गया है दोस्तों कि जैसे समझो मैं को आपको उदाहरण दे रहा हूँ, एक लेसी नाम की एक समझो लड़की है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे वाक़या हुए हैं। लेसी नाम की एक लड़की है, उसने जन्म लिया पृथ्वी पर और उसके भी मार्गदर्शक कोई आत्मा होगी, वो उसको ऑब्जर्व कर रही है कि ये किस तरीके से ज़िंदगी जी रही है। तो ऐसे वक्त में अगर वो लेसी जो नाम की लड़की है उसको किसी ने फंसाया या फिर किसी ने उसको मतलब वो बहुत ही गलत ही राह पर जा रही है या फिर वो अपने आप को संभाल नहीं पा रही। बहुत बार इंसान अच्छा होता है लेकिन उसको अच्छे रास्ते मिलते नहीं, या फिर वो जो भी बेचारा करने जाता है उसमें सक्सेसफुल होता नहीं बेचारा, बार बार वो असफल होता रहता है और इस वजह से उसके सामने दुख आता है। तो ऐसे वक्त में ऐसे मौके पे ये भी देखा गया है दोस्तों कि उसकी जो मार्गदर्शक आत्मा है उसने पहले नहीं तय किया था, लेकिन अब उसने तय किया है कि इसको मेरी डायरेक्ट डायरेक्टली मदद की ज़रूरत है। बहुत बार मार्गदर्शक आत्मा हमें बहुत सारी चीज़ों का मदद बाहर से करती रहती है बहुत बार, लेकिन अब उसको डायरेक्टली आत्मा की ज़र-, मदद की ज़रूरत है। ऐसे वक्त में ये भी देखा गया है कि मार्गदर्शक आत्मा उसकी ही कोई संतान बनकर उसके जीवन में आए, ये भी केसेस हो गए हैं। एक लड़की की ऐसे केस थी जहाँ पर उसके पति ने उसको फंसाया और वो उसको बाद में छोड़कर चला गया। जब इसको अपना बच्चा हुआ तो बच्चा इसने तो मतलब अपनी ज़िंदगी में सुसाइड का ही सोचा था, लेकिन बाद में उसको जब बच्चा हुआ तब उसने सोचा कि नहीं, मैं किसी तरीके से स्ट्रगल करती हुई लेकिन इस बच्चे को संभालूंगी। उसका अपने बच्चे पर बहुत प्यार था, कहीं ना कहीं वो नमी नई मतलब ज़िंदगी की उम्मीद लेकर ही आया था उसके लिए। और धीरे धीरे वो बच्चा बढ़ गया, छोटा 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 जैसे बढ़ता गया वो बच्चा बहुत ही ज़्यादा मैच्योर था अपने उम्र के हिसाब हिसाब से ज़्यादा, और वो मतलब हमेशा अपनी माँ को समझाता था या फिर अपने हिसाब से वो बहुत कुछ काम करता था और अपनी माँ को जितना हो सके प्यार देने की कोशिश करता था। और इस लड़की ने दोस्तों जब अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाया था तब उसको पता चला था कि उसकी मार्गदर्शक आत्मा खुद उसका बेटा बनकर आई थी। कितनी ये बड़ी बात है। उसने कहा कि मेरी आंखों में एकदम वो जब सोचा तब वो दो तीन मिनट रो ही रही थी कि एक मार्गदर्शक आत्मा कितना उसका प्यार, प्यार या फिर एक कहीं ना कहीं उसका कितने मतलब सम्मान होगा अपने क्लाइंट को लेकर, क्लाइंट भी नहीं कह सकते अपने मतलब जिसकी जिम्मेदारी आत्मा को दी गई है उसके। तो इस वजह से वो उसका मार्गदर्शक आत्मा जो था उसका बेटा बनकर खुद आया था और अपनी माँ को उसने हमेशा संभाला और वो बहुत ही अच्छे से रिश्ते थे माँ और बेटे के। उसने कहा है कि अगर ये नहीं आता तो शायद आज मैं इस दुनिया में नहीं होती, मैं आत्महत्या करती। अगर वो आत्महत्या करती तो फिर से निचले स्थान पर जा सकती थी और फिर से उसको ऐसा ही कोई स्ट्रगलर स्ट्रगल वाला जन्म लेना पड़ता। इसलिए उसके मार्गदर्शक आत्मा ने खुद उसके लाइफ में आना पसंद किया। मैं आपको इस जो घटना है दोस्तों, ये मुझे लगता है कि मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपके जीवन में ऐसा बहुत ही बुरा दौर है और ऐसे वक्त में कोई इंसान, मैं उसका आपका बेटा नहीं, आपका कोई करीबी नहीं, आपका दोस्त नहीं, लेकिन कोई भी एक अनजान इंसान या फिर ऐसा इंसान जिसको आप अच्छे से जानते हैं, आपके परिवार का भी कोई हो सकता है, अगर वो आपको समझाने की कोशिश करे बहुत ज़्यादा और बहुत ही दिल से, तो आप समझ जाइए कि कहीं ना कहीं ईश्वर या फिर हमारे मार्गदर्शक आत्मा ये चाहती है कि हम इस राह पर बढ़े या फिर हम हिम्मत ना हारे दोस्तों। तो इसलिए उनका बहुत ज़्यादा वो मशक्क़त करते हैं हमारे लिए, तो इस तरीके से उनका सम्मान करना ये भी हमारी कहीं ना कहीं ज़िम्मेदारी है। तो इस तरीके से जो आत्माएँ होती है दोस्तों, अपने माता पिता को इस तरीके से चुनती है। आत्मा के लिए माता पिता जैसे पृथ्वी पर हमारे माता पिता हमारे लिए सब कुछ या फिर बहुत कुछ ज़्यादा है, मैं तो कहूँगा सब कुछ है। तो आत्मा के लिहाज से भी अब बहुत लोगों का ये भी लगता है कि सम पृथ्वी पर ही संबंध महत्वपूर्ण है, आत्मा के लिए तो अलग आत्माएँ अलग-अलग ही होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। आत्मा के लिए भी पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा संबंध महत्वपूर्ण बन जाते हैं, क्योंकि जैसे हमने कहा कि हमारी ज़िंदगी हम किसी और के हाथ में दे रहे हैं तो उसको बर्बाद करना या फिर आबाद करना ये उन लोगों के हाथ में होता है। इस वजह से ज़्यादातर आत्माएँ अपनी ऐसी माँ का चुनाव करते हैं जो उसको अच्छे संस्कार दे, जो उसको अच्छे से संभाले, जो उसके सुख दुख में उसके हमेशा साथ हो और जो हमेशा उसके साथ रहे, जो उसको कहीं ना कहीं मोटिवेट करे, जो उसको हमेशा संभाल कर रखे, उस पर कोई मतलब कोई आँच ना आने दे। ऐसी ही ज़्यादातर आत्माएँ जो होती है वो माँ का चॉइस करते हैं। अगले एक भाग में दोस्तों हम देखने वाले हैं कि आत्माएँ बहुत बार कभी-कभी बुरी भी आत्मा बुरी भी एक माँ का चयन करते हैं, उसके पीछे आखिर क्या वजह होती है, या फिर बुरे पिता अगर उसके हो तो उसके भी पीछे क्या वजह होती है, इसको हम अगले किसी मैं आपको भाग में डिटेल में इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन आज हम हमने ये देखा दोस्तों कि आत्माएँ जो होती है वो जब पृथ्वी पर आती है तो वो अपने माता पिता का चयन किस तरीके से करती है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण एक ही भाग है कि उसके आत्मा का विकास, उसका आत्मा का विकास जहाँ पर बहुत ही अच्छे से हो सकता है, उसकी करीबी आत्मा वही मतलब उसकी उस करीबी आत्मा को वो अपनी माँ के रूप में देखती है और इस तरीके से वो पृथ्वी पर आती है। और उसके पीछे बहुत सारे मतलब कारण होते हैं, जैसे उसका कर्म बंधन किस तरीके से वो अच्छे से कर सकते हैं, उसके कौन सी चीज़ें उसके आत्मा के लिए इस वक्त बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इस तरीके से वो अपने लाइफ में आगे आगे बढ़ती है, आत्मा आत्मा का विकास इस तरीके से करती है। तो दोस्तों हम अगले विषय को मतलब जो है माँ बुरी माँ का आत्मा क्यों निर्माण करती है, इसका हम अगले भाग में किसी देखेंगे। और आप अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों किसी नए विषय को लेकर। और आप प्लीज़ अपना और अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उनको इस विषय की किताबें और जानकारी भेजी जाएगी। इसके साथ साथ जो लोग पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपिस्ट के पास नहीं जा सकते, अगर वो घर पे अभ्यास कर सके, इस वजह से उनको पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भी भेजी जाएगी। और इसके साथ साथ ध्यान में एकाग्रता बढ़ाने के लिए कुल मिलाकर पाँच ऑडियोज़ भी उनको भेजी जाएंगी। तो जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उनको यह सारी चीज़ें उनके ईमेल पर या फिर व्हाट्सएप पर भेजी जाएंगी। अगर आपको इस संस्था के साथ जुड़ना है तो कृपया इस नंबर पर व्हाट्सएप करें।